हेलो दोस्तों, नमस्षी वाय दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक महत्पूर टॉपिक लेकर आई हूँ जो टॉपिक है वो है मांगलिक दोस्त आपने सभी सुना हो, सभी लोगों ने सुना होगा जब विवा के लिए हम लड़का लड़की देखते हैं जनम कुंडली में, अगर कोई लड़का लड़की कोई भी मांगलिक होता है तो उसके पर हम सोचते हैं कि शादी करें या ना करें तो उसके लिए मांगलिक लड़का ही देखा जाता है तो आज मैं आपको बताऊंगी मांगलिक दोस्त के बारे में दोस्तों सब प्रिथम मांगलिक दोस है क्या जाता की कुंडली में मांगलिक दोस कब बनता है जब जाता की कुंडली में मंगल ग्रह एक चार साथ आट बारा के बाओं में या इस्तती में हो तो यह कुंडली मांगलिक कहलाती है आपको किलियर हो गई होगी बात लेकिन इस मा परिहार का मतलब समझते हैं एक तरह से मजाग बन जाता है मतलब वो माना ही नहीं जाता अब उस्ति क्या क्या है जैसे कुंडली एक चार साथ आट बारा के भाव में मंगल ग्रह की पस्ति सैंबुरासी मेस ब्रसिक या उचरासी मकर में बैठ जाएं तो परिहार हो जाता है यदि मंगल ग्रह पर गुरू की दरस्टी हो या साथ में बैठ जाएं तो भी परिहार हो जाता है यदि बर की कुंडली में मांगल चीन हो जाता है यानी शादी की जा सकती है हाँ पर मांगली दोस्का असर खतम हो जाता है यानि मंगल ग्रह से सोरे ग्रह से अस्थ हो तब भी चीन हो तो दोस्त परिहार हो जाता है क्योंकि चंद्रमा और का मंगल लच्मी योग बनाता है यदि लगन या सप्तम भाव में गुरू या शुक्र बली हो तो मांगलिक दोस्थ परिहार हो जाता है यदि बर और बदू की कुंडली में रासी एक ही हो और मित्र रासी हो और 27 से ज़्यादा गुण मिल नहें हो तो भी मांगलिक दोस्थ प में मांगलिक देखने की जरूरत नहीं है तो दोस्तों आज मैंने आपको एक महत्पूर टॉपिक पर विवेचन किया है इसको आप देखें फिर भी आपको अगर कोई आप मुझसे पूछ सकते हैं अपना कमेंट्स लाल कर तो दोस्तों आज का वीडियो महीं समात करती पसंद आए तो लाइक करें दूसरों को शर करें और कमेंट्स में नमशी बाजरू लिकें बहुत बहुत धन्यवाद